दोस्तों इंडियन आर्मी ने गजब का एक्सपरिमेंट किया जैसा कि आपको पता ही हुगा कि छोटा छोटा ड्रोन किसी भी देस के ट्रेटरी में आराम से गुश जाते हैं और जिस डेस में गुशते हैं उस देस को पता लगने में बहुत जादा टाइम लग जाता है इसका करन है क्योंकि डिफेंस सिस्टम इतने छोटे छोटे डिरोन को डिटेक्ट कर ही नहीं सकती है डिफेंस सिस्टम में डिरोन डिटेक्ट नहीं होने के कारण से पाकिस्तान इसका भरपूर फाइदा उठाता था और इस चोटे ड्रोन को आतंकी गती बीदियों के लिए भारत में हतियार पहुचाया करता था और इसी ड्रोन के खत्रों को देखते हो एंडियन आर्मी ने एक चील को ट्रेंड किया क्योंकि ये ड्रोन इतने चोटे होने के बाबजूद भी बहुत सारा नुकसान करने में सक्षम है इसका प्राइम एक्जामपल भारत के इतने सारे आतंकी गती बीदी देख रहे होंगे आकिस्तान से भारत में अभी भी 90% हतियार और ड्रक्स ड्रोन के माध्यम से ही भारत में पहुचाए जाते हैं और इसी बचस इंडियन आर्मी ने एक चील को ट्रेंड किया ताकि दुस्मन देख के ड्रोन भारत में आए तो लेकिन वापस ना जाए आर्तिया फोर्सेस ने बोला कि बहुत सारे चील को आप ट्रेंडिंग दिया जाएगा और उसे भारत के अनेक हिस्सों में सर्विस के लिए उपियोग में लिया जाएगा आपका इस परे में क्या काना है कोमेंट बोक्स में जरूबत है जाहिंद